नमस्कार साथियों, मैं प्रभु दयाल हंस, प्रवक्ता हिंदी, एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूँ। प्यारे साथियों, पिछले वीडियो में हमने बात की क्षितिज भाग एक के काव्यखंड में कौन कौन सी कविताएँ कौन कौन से कवि संकलित हैं। तो आज हम लेकर के आए हैं क्षितिज भाग एक काव्यखंड से। जो पहले कवि हैं वो हैं कबीरदास जी। कबीरदास जी के बारे में आप जानते ही हैं, तेरह सौ अठानवे में उनका जन्म हुआ लहर तारा नामक स्थान काशी में, जिसे बनारस और वाराणसी भी कहा जाता है। और 1518 में उनका निधन हुआ मगहर नामक जगह पर। भक्ति काल में ज्ञान मार्गी कवियों में सर्वश्रेष्ठ कबीरदास जी ने अपनी रचनाओं को एक पुस्तक में संकलित कराया। पुस्तक का नाम रखा गया बीजक। तो यदि कहीं आपसे पूछा जाता है कि कबीरदास जी की पुस्तक का नाम बताइए तो आप बताएंगे बीजक। और उस बीजक के तीन भाग तीन छंदों पर आधारित हैं। पहला साखी, साखी से तात्पर्य दोहे, और दूसरा शब्द, शब्द से तात्पर्य पद, और तीसरा रमैणी, रमैणी नाम से एक और छंद है। तो इस तरह बीजक जो पुस्तक है कबीरदास जी की, उसको तीन भागों में बांटा गया है। तो यहाँ हम कक्षा नौवीं की क्षितिज भाग एक में कबीरदास जी के जो दोहे यानी साखी संकलित हैं, आज इस वीडियो में हम उनको पढ़ेंगे और उनका सरलार्थ आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो आइए पढ़ते हैं उनकी साखियाँ। पहली साखी जो है, mansarovar subhar jal हंसा केलि कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुगे अब उड़े अनत न जाही। तो यहां कबीरदास जी वर्णन करते हैं जीव और संसार का, और वो कहते हैं कि ये जो संसार है ये मान सरोवर की तरह जल से भरा हुआ है, और जो हंस हैं, हंस मान सरोवर में आनंद लेते हैं, उसी प्रकार इस संसार में जीव आनंद लेता है। प्राणी मात्र इसके मोह माया में फंस करके यही आनंद लेता रहता है, आनंद महसूस करता है, वह इसे छोड़कर ईश्वर भक्ति में लगना नहीं चाहता।
तो एक एक शब्द देखें, मान सरोवर सुभर सुभर माने पूरी तरह भरा हुआ, और किससे? जल से। कि मान सरोवर है, मान सरोवर एक तालाब माना जाता है, मान सरोवर जैसे अच्छी तरह परिपूर्ण है जल से, और हंस जो है वो केली माने क्रीड़ाएँ यहाँ कर रहे हैं। मुक्ता फल, मुक्ता फल माने मोती, और मुक्ता माने मुक्त होकर आजाद होकर चुगे खाते हैं, चुगते हैं। अब उड़ अनत न जाएँ, अब वह उड़कर अनत माने कहीं दूसरी जगह अन्यत्र नहीं जाना चाहते। तो कबीरदास जी यहाँ मानसरोवर मानते हैं संसार को, और सुभर जल से तात्पर्य है उनका विभिन्न प्रकार की सुख सुविधाओं, मोह माया, लालच, इस तरह की चीजों से कि ये जो मानसरोवर रूपी संसार है वह दुनिया भर की सुख सुविधाओं, मोह माया से जुड़ी हुई चीजों से भरा हुआ है। और हंसा से तात्पर्य जीवात्मा यहाँ विभिन्न प्रकार की क्रीड़ाएँ करती हैं और वे यहाँ रहकर अपने पसंद की चीजों का उपभोग करती हैं, मुक्त होकर के वो मोती चुगती रहती हैं और इसे छोड़ के कहीं दूसरी जगह नहीं जाना चाहती। तात्पर्य यह है कि जो जीव आत्मा संसार में एक बार आ जाती है वह यहाँ के मोह बंधनों में फंसकर रह जाती है, उसे इन्हीं मोह बंधनों में, मोह माया में आनंद आने लगता है और वह इसे छोड़कर भगवान की भक्ति नहीं कर पाती और मोक्ष प्राप्त नहीं कर पाती। दूसरा देखते हैं, premi dhundhat main फिरूं, प्रेमी मिले न कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले सब विष अमृत होई। कि प्रेमी ढूंढता हुआ मैं घूमा कि इस दुनिया में मुझे प्रेमी मिले, प्रेम करने वाले मिले, स्नेह करने वाले मिले, पर प्रेमी मिले ना कोई, लेकिन मुझे कोई प्रेमी नहीं मिला। लोगों के हृदय में हजार तरह की समस्याएँ भरी पड़ी हैं, विकार भरे पड़े हैं, कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो सच्चे दिल से दूसरे को प्रेम करे। कबीर कहते हैं कि प्रेमी को प्रेमी मिले, और ऐसा क्यों हुआ कि एक व्यक्ति प्रेमी ढूंढता हुआ घूमा लेकिन उसे प्रेमी नहीं मिला? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उसके खुद के अंदर प्रेम नहीं था। और जिस व्यक्ति के अंदर खुद के अंदर प्रेम नहीं है वह व्यक्ति दूसरे के अंदर प्रेम प्राप्त नहीं कर सकता। चुम्बक आप देखेंगे, दो चुम्बक होंगी, एक दूसरे को वे खींचेंगी, लोहे को अपनी ओर खींचेंगी, चुंबक तत्व को अपनी ओर खींचेंगी, और इसलिए उनमें जो मूल तत्व है वो तो होना चाहिए। वो गुण, वो चुंबकीय गुण उनमें यदि नहीं होगा तो वो उनका होना ही बेकार है, उनका औचित्य ही सिद्ध नहीं होता। कबीर कहते हैं कि यदि हम प्रेमी ढूँढने जा रहे हैं, संसार में प्रेम तत्व की खोज कर रहे हैं, तो हमारा मन भी प्रेम से भरा हुआ होना चाहिए, तब हमें प्रेमी मिलेगा। दूसरी पंक्ति में जो कहते हैं प्रेमी को प्रेमी मिले, जो प्रेमी होगा, प्रेम से भरा हुआ होगा, उसे ही प्रेमी मिलेगा। सब विष अमृत होई। और तब जब दो प्रेमी मिल जाएँगे तो इस दुनिया में जितना विष फैला हुआ है वो सब विष अमृत का काम करने लगेगा। लोगों को कष्ट होने की बजाय सुख मिलने लगेंगे। इस संसार में संकटों के लिए, मुसीबतों के लिए, दुखों के लिए कोई जगह नहीं होगी। हस्ती चढ़िए ज्ञान को सहज दुलीचा डारे, और स्वान रूप संसार है भूकन दे झक मारे। हस्ती, हस्ती से तात्पर्य हाथी से, कि यदि ज्ञान के हाथी पर चढ़ना है तो सहज दुलीचा डार, सहज माने सहजता रूपी, दुलीचा माने चादर डाल लीजिए। कि यदि आप ज्ञानी हो गए हैं, हस्ती माने हाथी, चढ़िए माने सवार होना, और ज्ञान को माने ज्ञान रूपी हाथी, रूपक अलंकार है यहाँ। कि यदि आप ज्ञान रूपी हाथी पर सवार हैं तो आपको सहजता रूपी कपड़ा डाल लेना चाहिए। हाथी पर जब हम बैठते हैं, आपने देखा होगा, तो एक कपड़ा उस हाथी पे डाल लिया जाता है, उसके बाद बैठा जाता है। उस हाथी की कमर नंगी नहीं होनी चाहिए, उस पर कोई कपड़ा वगैरह डाल करके और उसके बाद फिर वहाँ बैठते हैं। और वह कपड़ा कैसा हो, हाथी तो है ज्ञान का, ज्ञान रूपी हाथी, और कपड़ा है सहजता का। जब हम ज्ञानी हो जाते हैं तो हमारे अंदर सहजता एक अनिवार्य गुण के रूप में होनी चाहिए। हमें सहज होना चाहिए, तब संसार हमारा हमें महत्व देगा। और इसके बाद भी संसार यदि कुछ कहता है, लोग यदि कुछ कहते हैं, तो फिर उन पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। स्वान रूप संसार है। संसार तो स्वान माने कुत्ते के रूप में है। कभी आपने देखा होगा, कबीर बड़ी व्यवहारिक बातें करते हैं। वो कहते हैं कि जब उस गलियों से हाथी गुजरता है तो आसपास जो गलियों में कुत्ते होते हैं, उनका क्या काम होता है? वो क्या करते हैं? कबीर कहते हैं कि जब हाथी गुजरता है तो उस समय कुत्तों का काम होता है, वो उस पर भौंकते हैं। क्या हाथी पलट कर जवाब देता है? जब कुत्ते भौंक रहे हों तो इतना विशाल हाथी चाहे तो उन्हें दौड़कर मार भी सकता है, लेकिन वह हाथी कभी पलट कर जवाब उन्हें नहीं देता, क्योंकि उसने एक सहजता धारण कर रखी है। उसे पता है इनका काम भौंकना है, मेरा काम आगे बढ़ते जाना है, यही ज्ञानी की निशानी है। इसलिए कबीर कहते हैं कि संसार का रूप तो कुत्ते जैसा है, भूकन दे झक मार, और इसे हार कर लज्जित होकर भौंकने दे, इसका और कोई कार्य नहीं है। एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कही गई है, एक गाना है फिल्मों का, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, कि इस दुनिया में आप अच्छा करेंगे तब भी लोग आपकी बुराई करेंगे, आप बुरा करेंगे तब तो बुराई करेंगे ही करेंगे। तो क्या करें? तो हम सत्य का ज्ञान प्राप्त करें, दुनिया का एकमात्र सत्य क्या है, और उस पर अधिकार करने के बाद हम सहजता रूपी गुण को धारण कर लें। जब ऐसा हम करेंगे तो संसार कितना ही भौंकता रहे, कितना ही आलोचना करता रहे, हम हाथी की तरह निकलते चले जाएंगे और वे झक मारकर भौंकते ही रह जाएंगे, हार कर व्यर्थ में उनका जीवन भौंकने में ही निकल जाएगा। चौथे की ओर बढ़ते हैं, pakhapakhi ke karne सब जग रहा भुलान, निरपख होई के हरि भजे सोई संत सुजान। कबीर कहते हैं पखा पखी, पखा पखी से तात्पर्य है पक्ष विपक्ष। पक्ष एक पक्ष का हम कहते हैं नहीं हम इसके समर्थक हैं, दूसरा कहता नहीं हम इसके विरोधी हैं। संसार दो हिस्सों में बंट जाता है, एक किसी चीज का समर्थन करते हैं, दूसरे उसका विरोध करते हैं। ये हुआ पक्ष विपक्ष, वाद विवाद हो जाता है। और इस कारण सब जग रहा भुलान, सारा जग अपने आप को भूला पड़ा है। वह इस वाद विवाद में जो जरूरी चीजें हैं, ईश्वर भक्ति जो जरूरी चीज है, उसको भी भुलाए पड़े हैं। तो क्या किया जाए? निरपख होए के हरि भजय सोई संत सुजान। परंतु जो निरपक्ष, निरपक्ष मतलब निष्पक्ष होकर के जो ईश्वर का ध्यान करता है, वही सही मायने में संत है, वही सही मायने में सुजान माने चतुर है।
तो इस दोहे में क्या कहना चाह रहे हैं कि हमें संसार की आलोचना, इस संसार की सराहना में अपना ध्यान देने की बजाय, इन वाद विवादों में अपना समय लगाने की बजाय हमें चाहिए कि हम ईश्वर भक्ति करें, ताकि हम एक चतुर के रूप में, एक संत के रूप में, एक साधु के रूप में अपने आप को स्थापित कर सकें। पांचवें की ओर चलते हैं। हिंदू मुआ राम कहे, मुसलमान खुदाई। हिंदू तो राम कहता कहता मर गया और मुसलमान खुदाई, मुसलमान खुदा कहता कहता उसको पूजता हुआ मृत्यु को प्राप्त होता है। कहे कबीर सो जीवता, जे दूह के निकट न जाई। कबीरदास जी कहते हैं कि हिंदू सारी उम्र राम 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 बजता हुआ मृत्यु को प्राप्त होता है, मुस्लिम खुदा खुदा करता हुआ मृत्यु को प्राप्त होता है। वह व्यक्ति सदैव जीवित रहता है जो इन दोनों के निकट नहीं जाता। तो यहां तात्पर्य क्या है दोनों के निकट जाने से? दोनों के निकट जाने से तात्पर्य कबीर जी, कबीर जी का यह है कि जो इन धर्म जाति के भेदों को नहीं मानता, यदि हम हिंदू के समर्थक हो जाएं, हम मुस्लिम के समर्थक हो जाएं, हम सिख या ईसाई के समर्थक हो जाएं, तो हम एक बंधन में बंध जाएंगे, लेकिन ईश्वर किसी बंधन से बंधा हुआ नहीं है, वह अलग है। और जो लोग इन बंधनों से मुक्त होकर उसकी भक्ति करते हैं, उसके एक रूप को पहचान लेते हैं, अनन्य उसकी भक्ति में डूब जाते हैं, वे लोग सही मायने में मानवता को समृद्ध करते हैं, सही मायने में उनका जीना ही जीना होता है। हिंदू बनेगा ना तो मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। एक ये किसी फिल्म का गाना है। तो कबीरदास जी यहाँ मानवता का समर्थन करते हैं और वो कहते हैं कि यदि मानवता को जीवित रखना है तो इस तरह के धर्म और मजहब जाति पाति के भेदों से हमें मुक्त रहना होगा। दुहू माने दोनों के कहे कबीर सो जीवता, वही जीवित रहेगा जो दुहू माने दोनों के निकट नहीं जाएगा, दोनों के पास नहीं जाएगा, इन धर्म और जाति के बंधनों में नहीं पड़ेगा। छठवां दोहा हम देख रहे हैं, काबा फिर काशी भया, राम ही भया रहीम। काबा फिर काशी भया और राम ही भया रहीम, और मोट चून मैदा भया बैठ कबीरा जीम। कबीर कहते हैं कि जब तक हमारे अंदर भेद होते हैं, हम जाति में, धर्म में, मजहब में, इनमें फंसे हुए होते हैं, तब तक हमारे लिए काबा मुस्लिमों का धर्म स्थान होता है और काशी हिंदुओं का धर्म स्थान होता है।
राम हिंदुओं का इष्ट माना जाता है और रहीम मुस्लिमों का इष्ट माना जाता है। ये तब तक है जब तक हम अज्ञानी हैं। जब हम ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं तो काबा फिर काशी भया, काबा फिर वापस काशी हो जाता है। तो जो ज्ञानी व्यक्ति होता है उसके लिए काबा भी काशी की तरह पवित्र होता है और राम रहीम में बदल जाता है। और जो राम है वो रहीम की तरह ही पूजनीय और सम्माननीय हो जाता है। जैसे मोट चून मैदा भया, जैसे अब चून होता है और मैदा है, दोनों में मात्र इतना अंतर है कि एक मोटा पिसा हुआ है और एक बारीक पिसा हुआ है। काम दोनों का खाने के काम आना, दोनों खाद्य पदार्थ बनाने के काम आते हैं, दोनों को खा करके तृप्त हुआ जाता है। जो ज्ञानी होता है वो उनमें कोई अंतर नहीं करता, उसे पता है कि दोनों का एक ही कार्य है, लेकिन जो अज्ञानी होता है वो उन दोनों में फर्क महसूस करता है कि जिस प्रकार गेहूं को, अनाज को पीसकर चून बनाया जाता है और चून को मैदा बनाया जाता है, कबीरदास उनमें कोई अंतर नहीं करते। वे उन दोनों के माध्यम से भोजन जीमने का काम करते हैं, तृप्त होने का काम करते हैं, भूख मिटाने का काम करते हैं। वो उनमें अंतर करके किसी विवाद को पैदा नहीं करते। तो ऐसे ही जो विद्वान होगा वो काबा और काशी में अंतर नहीं करता, राम और रहीम में अंतर नहीं करता। उसे पता है कि ये दोनों चीजें एक ही हैं। काबा और काशी दोनों में ईश्वर को याद किया जाता है और राम और रहीम दोनों ही एक ही नाम हैं, दोनों एक ही रूप हैं, इनमें कहीं कोई अंतर नहीं है, दोनों एक ही तत्व हैं। तो इस तरह सातवें दोहे की ओर हम चलते हैं। unche kul ka janamiya जे करनी ऊंच न होई। कबीरदास जी कहते हैं, सुबरन कलश सुरा भरा साधु निंदा सोई। कबीरदास जी सदा से जाति पाति के बंधनों को नकारते आए हैं। वह ये मानते हैं कि ईश्वर ने हम सबको एक बनाया, इसमें अंतर करने का कार्य मनुष्य ने स्वयं किया। वे कहते हैं कि ऊंचे कुल में जन्म लेना वाला कोई और उसकी करनी, उसके कार्य यदि ऊंचे नहीं हैं तो निसंदेह हम उसे उच्च कुल का जन्मिया नहीं मान सकते। ऊंचे कुल का जन्मिया, जन्म लेने वाला, और यदि जे जे माने यदि उसकी करनी ऊंच ना होई, कि ऊँचे कुल में जिसने जन्म लिया है उसकी जे उसकी करनी ऊंच ना होई, यदि उसकी करनी उच्च नहीं है, ऊँची नहीं है, अच्छी नहीं है, तो उसको उच्च कुल का नहीं माना जाता। उदाहरण देते हैं, सुबरन कलश सुरा भरा। सुबरन कलश, सुवर्ण से तात्पर्य सोने से स्वर्ण, कलश मटका, सुरा माने शराब, और भरा हुआ है कि सोने का कलश है और वो शराब से भरा हुआ है। अब कलश की जाति तो उच्च है, श्रेष्ठ धातु से वो निर्मित है, लेकिन उसमें निकृष्ट चीज भरी हुई है, शराब भरी हुई है। साधु निंदा सोई, ये उसी तरह से है कि जिस प्रकार शराब यदि सोने के कलश में भी रख दी जाए तो भी साधुओं के लिए वह ग्रहण करने योग्य नहीं होती। साधु उसके बाद भी उसकी निंदा ही करता है। ऐसे ही ऊँचे कुल में जन्म लेने वाला भी यदि अपनी करनी से, अपने कार्यों से ऊँचा नहीं होता तो संसार उसकी निंदा करता है। शराब सोने के कलश में ही क्यों ना रखी जाए, वह सदैव निंदनीय ही होती है, निंदा करने योग्य ही होती है। तो इस तरह से कबीरदास जी यहाँ जाति भेद वगैरह को लगातार नकारते हैं और वो कहते हैं कि ऊँचा नीचा कुल के हिसाब से कोई नहीं होता, व्यक्ति अपने कर्मों से ऊँचा नीचा बनता है। यदि कोई ऐसी जाति का व्यक्ति जो भले ही नीची जाति मानी जाती हो और अपने कार्यों से वह श्रेष्ठ है तो निसंदेह वह श्रेष्ठ ही माना जाएगा। उसे अधम कहना, नीच कहना पूर्णतया गलत होगा। तो प्यारे साथियों, ये हम पढ़ रहे थे भक्ति काल के प्रसिद्ध कवि कबीरदास जी की साखियाँ, जो बीजक नामक उनकी एकमात्र पुस्तक से यहाँ ली गई हैं और कक्षा नौवीं की पाठ्य पुस्तक हिंदी की क्षितिज भाग एक में संकलित की गई हैं। तो उनका सरलार्थ हमने यहाँ पढ़ा। अगले वीडियो में हम कबीरदास जी के शब्द लेकर आपके बीच उपस्थित होंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि इस सरलार्थ से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। यदि आपको कहीं दिक्कत आती है तो निसंदेह आप मुझे व्यक्तिगत रूप से भी अपने प्रश्न भेज सकते हैं, अपनी समस्या भेज सकते हैं। तो आज इतना ही। आपका हार्दिक धन्यवाद। आप सभी को नमस्कार।